फ़ी ऐसा क्या करते हैं टॉपड जो पांच लाकी बिखिल में कटके 7000 में भी हिश ठटके टॉप 10 में आते हैं ऐसे वो क्या करते हैं कि वो टॉप 10 में ऐसे खतरनां जाब आंब आते हैं एक impossible effort कि मैं आज 12 घंटे पढ़ूँगा, मैं 15 घंटे पढ़ूँगा, कभी नहीं वो हमेशा एक balance अप्रोच रखते हैं, वो एक हमेशा एक systematic अप्रोच रखते हैं, वो एक हमेशा ऐसा अप्रोच रखते हैं, जिसे वो balance देखा पाए, मतलब balance को मतलब क्या, balance को तब ये, कि math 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 पढ़ लिया, जिया, get छोड़ दिया, वो एक balance पढ़ते हैं, math भी पढ़ते हैं, get भी पढ़ते हैं, पहला चीज, दूसरा चीज, उनका तुम कभी ये नहीं देखोगे, कि imbalance time table होता है, imbalance time table मतलब क्या, कि एक दिन पढ़ लिया, 6 घंटे, अगले पढ़ा ही नहीं, ऐ देली पढ़ते हैं, और एक plan के साथ पढ़ते हैं, तीसरा, जितने भी टॉपर से तुम किसी की story से लिना, सब में एक चीज़ में common मिलेगी, कि उनका एक planner होता है, उनके पस एक planner होता है, वो obviously बहुत सारे teachers को, बहुत सारे groups को, बहुत सारे online courses को, offline courses को follow करते हैं, पर उनके पस एक planner होता है कि मुझे यहां से यह लेना है, बस और बाकी मुझे अपने आप करना है और यह चीज़, तो मतलब समसे पहले अगर आपको एक topper mindset समझना है, तो आपको एक पाप क्या से प्लैनर होना चाहिए, जिसको आप यह आप के उपर है, बिकॉस देख में समझिए, कोई भी teacher, कोई भी coaching, कुछ भी सिस्थान, आपको जो plan देता है, that is called general plan, वो एक हर एक के लिए अलागू होता है, पर जो toppers होते हैं उनको यह पता होता है, कि यह general plan है, यह मेरे लिए सिर्फ नहीं है, उनने यह पता होता है, कि उनके लिए क्या है, वो अपने according plan आते हैं, च तॉपर्स जित्ते होते हैं ना, जाने या अन जाने इसी चीज़ को follow करते हैं, वो यह देखते हैं कि उन्हें क्या आता है, वो यह देखते हैं कि पेपर में क्या आता है, और फिर इन दोनों को मिलाते हैं और एक अपनी proper simple strategy बनाते हैं, और उसे consistency के साथ follow करते हैं, क्या बो वोकस करते हैं तो अगर आपको भी NDA टॉप करना है तो इन सब चीजों पर ध्यान देना है especially mock test कि पढ़ाई करना है अच्छी बात है पर पढ़ाई के साथ-साथ mock test दे कर अपनी analysis भी करनी है कि हम कितने पानी में हैं तो अगर इन सब चीजों को आपने भी follow कर लिया तो यकीनन एक दिन आपका भी नाम इंडिये टॉपर्स में जरूर होगा